हेलो दोस्तों, आज हम पाल राजवंश के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, पालों को जो पाल जो राजवंश है ये है प्राचीन मध्यकालीन, मतलब जो पाल राजवंश है इसको हम प्राचीन और मध्यकालीन दोनों काल दोनों कालों में मान सकते हैं, ठीक है। क्योंकि पाल वंश के जो शासक है उन्होंने आठवीं से बारहवीं शताब्दी तक शासन किया था। लगभग इस वंश ने 400 वर्षों तक शासन किया था। और जो पाल राजवंश है इसने बिहार और बंगाल के अधिकतर भाग पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया था, ठीक है। अब क्या है कि जो पाल वंश है इसका इतिहास है, पाल वंश का जो इतिहास है ये मध्यकालीन भारतीय इतिहास की पृष्ठ जो पृष्ठभूमि है उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है और इससे रिलेटेड कई क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। तो देखिएगा होता क्या है कि जो पाल हैं, गुर्जर प्रतिहार हैं, राष्ट्रकूट हैं, इन तीनों शक्तियों में क्या होता है कि लड़ाई होती है और किस चीज़ को लेकर होती है, कन्नौज को लेकर होती है। जो कन्नौज है ये यूपी में था। तो कभी क्या होता है कि कन्नौज पे अधिकार प्रतिहार कर लेते हैं, कभी पाल कर लेते हैं, तो कभी राष्ट्रकूट कर लेते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम क्या करेंगे, बंगाल के पाल वंश के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। आगे के वीडियो में हम आपको प्रतिहारों के बारे में, राष्ट्रकूटों के बारे में भी बताएंगे और पहले भी हमने राष्ट्रकूट और प्रतिहारों के बारे में वीडियोस बनाए हैं, तो प्लेलिस्ट में जाके आप उनको देख सकते हैं, ठीक है। तो देखिएगा पाल जो पाल राजवंश है इसके बारे में पढ़ते हैं। तो पाल का अर्थ क्या होता है? पाल का अर्थ होता है रक्षक, ठीक है। तो क्या होता है कि जो पाल राजवंश है इसका जो पहला जो शासक था वह कोई सैनिक था और उसी को मतलब यहाँ का शासक जनता ने सैनिक को ही बना दिया था, जो 750 ईस्वी के लगभग शासक बना था, ठीक है। देखिएगा होता क्या है कि इसकी पृष्ठभूमि क्या है वो समझिएगा आप थोड़ा सा। हर्षवर्धन के समय गौड़ वंश का शासक शशांक था, जिसने हर्षवर्धन के बड़े भाई राज्यवर्धन की हत्या कर दी थी, ठीक है।
अब क्या होता है कि शशांक है वह कन्नौज की तरफ बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है और शशांक की भी मृत्यु हो जाती है। तो शशांक की मृत्यु हो जाने के बाद क्या होता है कि यहाँ की जो जनता है उसमें यह अफरा तफरी मच गई थी कि अगला राजा कौन होगा। और जो एक सैनिक था, जो एक रक्षक था, गोपाल नाम का व्यक्ति, उसको वो वहाँ की जनता है वो सर्वसम्मति से राजा बना देती है। और यही गोपाल पाल वंश का प्रथम शासक होता है जो बौद्ध धर्म का अनुयायी भी होता है। ठीक है, तो हमने यहाँ पे आपको बंगाल के पाल राजवंश की पृष्ठभूमि थोड़ी सी समझाई है। तो देखिएगा, पढ़ते हैं। बंगाल के पाल शासक हर्ष के समकालीन शशांक के बाद पाल वंश के नेतृत्व में बंगाल की शक्ति संगठित हुई और देखते ही देखते इसकी गणना उत्तरी भारत की प्रमुख शक्तियों में होने लगी। पाल वंश की स्थापना बौद्ध धर्म के अनुयायी गोपाल, जिसने 750 से 770 ईस्वी में की थी। बंगाल के सामंतों ने बंगाल की राजनीतिक कलह तथा उथल पुथल को समाप्त करने के लिए गोपाल की योग्यता से प्रभावित होकर उसे अपना शासक चुना। इन सामंतों ने राज्य के हित के लिए अपने व्यक्तिगत स्वार्थों का बलिदान किया। तिब्बती इतिहासकार तारानाथ के अनुसार गोपाल पुंडरवर्धन के एक क्षत्रिय परिवार में उत्पन्न हुआ था। उसने युद्ध द्वारा राज्य का विस्तार किया तथा राज्य को दृढ़ संगठन भी प्रदान किया। गोपाल ने ओदंतपुरी, जो बिहार में है, एक मठ भी बनवाया था। बंगाल का पहला जो बुद्धिस्ट राजा था, बौद्ध धर्म को मानने वाला राजा था बंगाल का, वह कौन था? गोपाल था। ठीक है, अब आता है अगला शासक धर्मपाल। ये गोपाल का पुत्र था। ठीक है, अब होता है कि होता क्या है कि जो धर्मपाल है इसने ये मतलब एक योग्य शासक था और इसने बंगाल को उत्तरी भारत के प्रमुख राज्यों की श्रेणी में स्थापित कर दिया। धर्मपाल के समय उत्तरी भारत में कन्नौज पर आधिपत्य के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष की भूमिका तैयार हो रही थी। ठीक है, गोपाल के समय तक इतना ज़्यादा नहीं था सिस्टम। अब क्या है कि धर्मपाल है ये विस्तारवादी शासक था और उधर दो और भी कौन थे त्रिपक्षों में, गुर्जर प्रतिहार और राष्ट्रकूट भी थे। अब क्या है कि संघर्ष होना प्रारंभ होता है, भूमिका तैयार हो रही थी। तो क्या होता है कि मालवा तथा राजस्थान के प्रतिहार, ठीक है, मालवा और राजस्थान के तो गुर्जर प्रतिहार और दक्षिण के राष्ट्रकूट गंगा घाटी के उर्वरक भूभाग पर आधिपत्य स्थापित करने के लिए पूरे मनोबल और सैन्य बल से प्रेरित हो रहे थे। ठीक है, अपने विस्तारवादी अभियान में धर्मपाल पहले प्रतिहार वत्सराज से पराजित हुआ, फिर राष्ट्रकूट ध्रुव के सामने भी इसे हार का सामना करना पड़ा। हुआ क्या कि जो जो पाल शासक धर्मपाल है वह प्रतिहार शासक वत्सराज और राष्ट्रकूट शासक ध्रुव दोनों से क्या होता है, पराजित होता है। किंतु धर्मपाल प्रतिहार शक्ति पर राष्ट्रकूट के आघात से लाभ उठाने में समर्थ हुआ। किंतु धर्मपाल क्या है कि प्रतिहार शक्ति पर राष्ट्रकूटों के आघात से लाभ उठाने में समर्थ हुआ, मतलब राष्ट्रकूटों से इसने सहयोग लिया और प्रतिहारों को पराजित किया। उसने कन्नौज पर आक्रमण करके इंद्रायुध को गद्दी से हटाकर चक्रायुध को अपने संरक्षण में कन्नौज का शासक बनाया था। इस कारण से कन्नौज में धर्मपाल द्वारा आयोजित एक सभा में भोज, मत्स्य, मद्र, कुरु, यदु, यवन, अवंती, गांधार तथा कीर के शासकों ने इसका आधिपत्य स्वीकार कर लिया। यह आकस्मिक नहीं है कि ग्यारहवीं शताब्दी के गुजराती कवि सोढल ने धर्मपाल को उत्तरापथ स्वामी कहा है, किंतु इतना होने पर भी धर्मपाल की यह सफलता दीर्घकालीन साबित नहीं हुई। प्रतिहार नागभट सेकंड ने कन्नौज की गद्दी से चक्रायुध को हटा दिया और धर्मपाल को चुनौती दी और मुंगेर के युद्ध में उसे पराजित भी कर दिया। तो मुंगेर के युद्ध में पराजित किया गया और नागभट द्वितीय ने किया किसको, धर्मपाल को किया। इसी समय राष्ट्रकूट गोविंद तृतीय ने नागभट पर भीषण आक्रमण किया। इसका लाभ उठाते हुए धर्मपाल ने पुनः अपने राज्य के अनेक भागों पर अधिकार कर लिया। उस काल में प्रसिद्ध परमेश्वर, परम भट्टारक, महाराजाधिराज आदि विरुद्ध उसकी राजनीतिक प्रतिष्ठा के परिचायक हैं। तो जो धर्मपाल है उसने उपाधियां धारण की थी, परमेश्वर की, परम भट्टारक की, महाराजाधिराज की, ठीक है। आप देखिएगा जो धर्मपाल है इसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय भी बनवाया था और जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय ये बिहार के भागलपुर में स्थित है। और जो विक्रमशिला विश्वविद्यालय है ये नालंदा विक्रम सॉरी नालंदा जो विश्वविद्यालय है उसकी तरह ही है, ठीक ठीक है। अब जो नालंदा का विश्वविद्यालय ये किसने बनवाया था, कुमार गुप्त ने बनवाया था। और एक इम्पोर्टेंट बात यह धर्मपाल के बारे में कि इसके काल में हरिभद्र नामक बौद्ध विद्वान रहते थे, ठीक है। अब आता है आपका देवपाल। तो अपने पिता के ही सम्मान यह भी योग्य तथा साम्राज्यवादी शासक था धर्मपाल की तरह ही। पाल साम्राज्य को संगठित रखने के साथ ही इसने लगातार युद्ध द्वारा अपने राज्य का विस्तार किया। देवपाल के प्रतिहार नागभट द्वितीय को देवपाल ने प्रतिहार नागभट द्वितीय को कन्नौज से खदेड़ने में सफलता प्राप्त की और वह उत्तरी भारत की विजय में संलग्न हो गया था। अभिलेखों से पता चलता है कि उसने उत्तर में हिमालय तथा दक्षिण में विंध्य तक आक्रमण किया था। पूर्वोत्तर में उसने आसाम और उत्कल के शासकों से अपना आधिपत्य स्वीकार किया था, किंतु ये दोनों शीघ्र स्वतंत्र हो गए। संभवतः उसने दर, द्रविड़ अर्थात पांडव तथा राष्ट्रकूट शासकों से भी युद्ध किया। ऐसा प्रतीत होता है कि प्रतिहार नागभट को हराने के बाद उसने पंजाब तथा कंबोज में भी सैनिक अभियान किया था। धर्मपाल तथा देवपाल का तिब्बत से भी युद्ध लड़ने का उल्लेख प्राप्त होता है। प्रतिहारों से उसका कई बार युद्ध हुआ। उसने मिहिर भोज को भी पराजित किया था। अरब यात्री सुलेमान ने देवपाल को प्रतिहार तथा राष्ट्रकूट शासकों से अधिक शक्तिशाली माना है। इसमें कोई संदेह नहीं कि बंगाल को उत्तर भारत की तत्कालीन राजनीति में प्रतिष्ठित स्थान प्राप्त कराने का श्रेय धर्मपाल तथा देवपाल को ही दिया जाना चाहिए। ठीक है। पाल वंश के इतिहास में सन 850 से 988 ईस्वी तक का काल है वह अवनति का काल रहा है, अर्थात यहाँ कोई योग्य शासक नहीं थे। इस वंश के विग्रहपाल प्रथम, नारायणपाल, राज्यपाल, गोपाल द्वितीय, विग्रहपाल द्वितीय शांति प्रिय शासक थे। राष्ट्रकूटों तथा प्रतिहारों के आक्रमण से बंगाल की शक्ति वह निर्बल हो गई थी, क्योंकि राष्ट्रकूट और प्रतिहार तो आक्रमण कर ही रहे थे और इधर पाल शासक वो शांति से बैठे थे। तो क्या होता है कि बंगाल की शक्ति वो निर्बल हो जाती है, कमजोर पड़ जाती है। यहाँ तक कि पाल साम्राज्य से अनेक भाग भी अलग हो गए थे। अब क्या होता है कि इन शासकों, दुर्बल शासकों के बाद कौन आता है? महिपाल प्रथम, जो नौ सौ अट्ठासी से एक हजार अड़तीस ईस्वी तक शासन करता है। अब देखिएगा कि जो पाल वंश है इसका जो संस्थापक तो था गोपाल, और इसका जो द्वितीय संस्थापक है पाल वंश का वह किसे माना गया? महिपाल प्रथम को। इसने तिब्बत में बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए अपने व्यक्तियों को भी भेजा था और इसके अन्य नाम भी है, जैसे कि विनायक पाल है, क्षितिज पाल है, उत्तरापथ स्वामी है, ठीक है। और अब क्या होता क्या है कि जो विग्रहपाल द्वितीय इसके उत्तराधिकारी महिपाल के समय पाल राज्य का विस्तार मगध या दक्षिणी बिहार तक था। उसने पाल वंश की शक्ति तथा प्रतिष्ठा को पुनर्जीवन देकर अपनी योग्यता प्रमाणित की। लगातार युद्ध द्वारा उसने उत्तरी पश्चिमी तथा पूर्वी बंगाल पर अपना पूर्ण नियंत्रण स्थापित किया। साथ ही अपने राज्य की सीमा उसने वाराणसी तक बढ़ा ली। किंतु राजेंद्र चोल जो 1021 से 23 ईस्वी के बीच तथा कलचुरी गांगेय देव के आक्रमणों से इसकी शक्ति तथा प्रतिष्ठा पर गहरा आघात पहुंचा। फिर भी बंगाल तथा बिहार के अधिकांश भाग इसके अधीनता में थे। एक लंबे काल के अंतराल के बाद पाल वंश की सत्ता पुनः स्थापित करने के कारण इसे पाल वंश का दूसरा संस्थापक भी माना गया है। ठीक है, तो पाल वंश का दूसरा संस्थापक किसे माना गया है? महिपाल प्रथम को।
अब होता क्या है कि जो महिपाल प्रथम है, इसके समय में क्या होता है कि दक्षिण भारत में चेर, चोल और पांड्य शासन कर रहे थे, जिसमें जो चोल हैं वो तमिलनाडु में राज्य कर राज कर रहे थे और इन्होंने क्या किया कि महिपाल प्रथम को हरा दिया था। अब अगला शासक आता है नयपाल, जो 1038 से 1055 ईस्वी में शासन शासक बनता है। महिपाल के उत्तराधिकारी नयपाल को लंबे समय तक कलचुरी कर्ण के साथ युद्ध में रत रहना पड़ा था। इस तरह के आज अनेक प्रमाण मिलते हैं कि बौद्ध आचार्य श्री ज्ञान की मध्यस्थता से दोनों राज्यों में शांति स्थापित हुई थी। उसके उत्तराधिकारी विग्रहपाल तृतीय को भी कलचुरी कर्ण, चालुक्य विक्रमादित्य चतुर्थ तथा कौशल के शासक महाशिव गुप्त ययाति के आक्रमणों का सामना करना पड़ा था, जिसके कारण पाल साम्राज्य के अनेक भाग स्वतंत्र हो गए, किंतु किसी प्रकार से वह बंगाल, गौड़ तथा मगध को अपने अधीन रख सकने में समर्थ रहा। अपने भाई महिपाल द्वितीय तथा सरपाल को गद्दी से हटाकर रामपाल ने युद्ध तथा कूटनीति से पाल वंश की अंतिम गरिमा को कुछ और समय के लिए जीवित रखा। उसने वारेंद्री में विजय प्राप्त की और आसाम के शासक को अपने अधीन कर लिया। यह राजा कलिंग के शासकों की बढ़ती हुई शक्ति को रोकने में भी समर्थ रहा। गोविंद चंद्र गहड़वाल के परिवार से वैवाहिक संबंध द्वारा इसने उसे पाल साम्राज्य की ओर नहीं बढ़ने दिया। उसे इस वैवाहिक संबंध से प्राप्त होने वाली मित्रता का बड़ा लाभ हुआ। उसने पश्चिमी बंगाल तथा बिहार के शासक नान्य देव को पाल राज्य में दखल अंदाजी नहीं करने दी। नेपाल के बाद कुमारपाल, गोपाल तृतीय तथा मदनपाल ने 30 वर्षों तक शासन किया, किंतु इस काल में आंतरिक कलह है, सामंतों के विद्रोह है तथा अन्य राज्यों के आक्रमण के कारण पाल राज्य का अंत हो जाता है। तो देखिएगा, पाल वंश है, इसका अंतिम शासक कौन था? मदनपाल था। ठीक है। पाल वंश के शासकों ने बंगाल को राजनीतिक एकता प्रदान करके सांस्कृतिक समुन्नति का मार्ग प्रस्तुत किया है। साथ ही ये शासक बंगाल का महत्व है लगभग 400 वर्षों तक स्थापित करने में सफल रहे। उनके राज्यकाल में बंगाल के बौद्ध धर्म का अनेक रूपों में पर्याप्त उत्कर्ष भी हुआ था। तो हम कह सकते हैं कि जो बंगाल के जो पाल शासक हैं वो बौद्ध धर्मावलंबी थे। उन्होंने बौद्ध धर्म के लिए काफ़ी कुछ किया भी था, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार भी लोगों ने करवाया था। और अब देखिएगा, यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात यह है, कई बार पेपर में भी, एग्जाम्स में भी पूछी जाती है कि जो बोध गया में जो बौद्ध बोधिगिरी था, अर्थात बौद्ध बौद्ध वृक्ष था, जहाँ ये जो गया में था, यहाँ पर महात्मा बुद्ध को जो ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, उसी बोधि वृक्ष को शशांक ने कटवा दिया था, जो बंगाल का गौड़ शासक था। ठीक है, तो कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि बोधगिरी को किसने कटवाया था, वो है आपके बंगाल के गौड़ शासक शशांक। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने बंगाल के पाल शासकों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में हम आपको इन शासकों के बारे में और भी महत्वपूर्ण जानकारी प्रदान करेंगे और पाल वंश के बारे में महत्वपूर्ण बातें भी आपको बताएंगे।